नमस्कार, मेरा नाम राजू है। यहाँ पे mf central का एक पोर्टल लॉन्च किया गया है। जितने mutual fund के अलग अलग संस्था हैं, अलग अलग ऐप हैं, जैसे कार्वी कैंप्स अलग अलग रजिस्ट्रार हैं, Sundaram mutual fund, Franklin mutual fund अलग अलग अपना अपना सर्विस देते हैं। उन सब सर्विस को mf central एक जगह लाने का कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे, ओटीपी से वेरीफाई करेंगे या पासवर्ड सेट करेंगे। सेट करने के बाद, ओटीपी वेरीफाई करने के बाद एक बार जब लॉगिन हो जाएगा तो आपको इस तरह का बॉक्स यहाँ पे दिखेगा, जहाँ आप अपने डिविडेंड ऑप्शन को ग्रोथ ऑप्शन में स्विच कर सकते हैं, चेंज अपडेट ईमेल एड्रेस को कर सकते हैं। आप अपना मोबाइल नंबर अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके अपने फोलियो में मोबाइल नंबर को अपडेट कर सकते हैं। यदि आपके पास 10 फोलियो है और चाहते हैं कि सारे फोलियो को हम एक फोलियो में ट्रांसफ़र कर सकें तो सारे फोलियो को एक जगह पे आप कंसोलिडेट कर सकते हैं। मेरे पास 100 से अधिक फोलियो था तो सबको मैं कंसोलिडेट करके एक फोलियो में आप यहाँ पे ला सकते हैं। किसी भी फोलियो में कोई गलत डाटा है तो यहाँ पे आप क्लिक करके उस डाटा को सही कर सकते हैं। आप अपना बैंक अकाउंट चेंज करना चाहते हैं, जो SIP जिस अकाउंट से जाता है आप दूसरे अकाउंट से करना चाहते हैं, जो पहले mutual fund में अकाउंट दिया था वो अकाउंट आपका बंद हो गया है, अब आप नया बैंक अकाउंट उसमें जोड़ना चाहते हैं, कहाँ चक्कर काटेंगे, कागजी कार्रवाई करेंगे, ये सब कुछ ऑनलाइन अब हो गया है। तो यहाँ पे आपको नए बैंक का चेक, तो यहाँ पे आपको वेरीफाई करने के लिए नए बैंक का चेक या पासबुक का कॉपी लगाना पड़ेगा। उसके बाद ये आपका बैंक अकाउंट चेंज हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ये सर्विस देखते हैं, अपडेट ऑफ आईएफएससी कोड। मान लीजिए कि आपका अकाउंट किसी दूसरे ब्रांच में था, ब्रांच आप चेंज किए हैं, दूसरे शहर में जॉब आपका हो गया है, तो उस स्थिति में आईएफएससी कोड बदल जाता है। किसी किसी केस में देखा जाता है कि SIP आपका स्टॉप हो जाता है, रुक जाता है, तो आप अपना आईएफएससी कोड बदल सकते हैं। ये सब कुछ ऑनलाइन कर सकते हैं। नॉमिनी को यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। जब आप mutual fund का SIP शुरू किए थे तो कोई भी नॉमिनी अलॉट नहीं किए थे, उस समय आपका शादी नहीं हुआ था, अब आपकी शादी हो गई है पाँच सात साल दस साल के बाद, तो यहाँ पे आप नॉमिनी अपडेट कर सकते हैं। आप चाहें तो एक से ज़्यादा आदमी को नॉमिनी बना सकते हैं, मदर को, फादर को बना सकते हैं, वाइफ को बना सकते हैं। तो यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन है कि आप नॉमिनी डिटेल्स यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। मल्टीपल बैंक मैंडेट रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, आपके पास चार बैंक अकाउंट है, तीन बैंक अकाउंट है, आप एक अकाउंट से mutual fund SIP चला रहे थे, आप चाहते हैं कि मेरे तीन बैंक से SIP चले, अलग अलग बैंक अकाउंट से चले, तो यहाँ पे बैंक मैंडेट आप रजिस्टर कर सकते हैं, अलग अलग बैंक का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। स्टेटस मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, माइनर टू मेजर। आपने mutual fund शुरू किया था बच्चे के नाम से, 18 साल से कम एज था, माइनर था, अब 18 साल से ऊपर एज हो गया है, तो वो भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो इस तरह से देख सकते हैं काफ़ी सारा ऑप्शन है जो ऑनलाइन हो गया है। जो पहले आपको कागजी कार्रवाई करने के लिए अलग-अलग ब्रांच में जाना पड़ता था, अब आप mfcentral.com के साइट पे जाके आप खुद से ये चीज़ अपडेट कर सकते हैं। आपको इसी तरह mutual fund के बारे में और कुछ जानना है और यदि आप मुझे अपना एडवाइजर बनाना चाहते हैं तो आप मेरे नंबर पे मुझे व्हाट्सएप कीजिए। आप Chandigarh के आसपास रहते हैं तो आप अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम, वेलफेयर मीटिंग में हमसे फाइनेंशियल प्लानिंग का क्लास करा सकते हैं। आपको ऑनलाइन mutual fund में इन्वेस्ट करना है तो लिंक में जाके आप mutual fund का अकाउंट हमारे साथ ओपन कर सकते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.